पूरे तैंतालीस साल लग गए इस ऐतिहासिक दिन को देखने के लिए। देओल परिवार ने अपने बीच खड़ी दीवारों को आखिरकार गिरा दिया है। इस राखी पर पहली बार वो नज़ारा देखने को मिलेगा जो लोगों ने आज से पहले कभी नहीं देखा। तैंतालीस सालों में पहली बार सनी देओल अपनी बहन ईशा देओल और अहाना के घर जाकर राखी बंधवाएंगे। गदर टू की कामयाबी ने धर्मेंद्र के दोनों परिवारों को जोड़कर रख दिया है। हाल ही में लोगों ने वो नज़ारा भी देखा जिसे देखकर उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। सनी देओल, बॉबी देओल अपनी सौतेली बहनों ईशा और अहाना को पहली बार गले लगाकर मीडिया के सामने रो दिए। वहीं हेमा मालिनी भी कल रात सनी देओल की फिल्म को देखने पहुंची और बेटे की जमकर तारीफ की। धर्मेंद्र के दोनों परिवार कभी एक दूसरे के आसपास तक नहीं फटके। हर मौके पर ऐसा लगा कि अब ये कड़वाहट कम होगी, लेकिन ऐसा कभी नहीं हो पाया। लेकिन अब गदर की सक्सेस ने पूरा देओल परिवार एक लाकर कर दिया है। हेमा मालिनी और प्रकाश कौर के परिवार की दूरियां मिटने जा रही हैं और इसलिए अब राखी पर सनी देओल अपनी सौतेली बहन से राखी बंधवाएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से बताया जा रहा है कि सनी बॉबी ईशा और अहाना के साथ रक्षाबंधन सेलिब्रेट करेंगे। इस खबर के आने के बाद देओल परिवार में अलग ही रौनक दिख रही है। पूरा परिवार एक दूसरे के सपोर्ट में खड़ा हुआ है। ईशा, बॉबी सारे के सारे भाई बहन इन दिनों बस सनी की फिल्म को प्रमोट कर रहे हैं। इधर राखी को लेकर परिवार में खुशी का माहौल है। धर्मेंद्र ने साल उन्नीस सौ अस्सी में हेमा मालिनी से शादी रचाई थी। इस शादी से सनी और उनका परिवार कभी खुश नहीं था, लेकिन अब अचानक तैंतालीस साल बाद सारे रिश्ते फिर से जुड़ने जा रहे हैं। देओल परिवार के फैंस इस दिन का लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। आप क्या कहेंगे देओल परिवार के इस मिलन पर? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।